Hello guys, welcome to my channel. मैं हूं सौरभ। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्रोमा रिमूव करने के बारे में। तो क्रोमा रिमूव करने के हम यहाँ पे एक नई टेक्निक को देखने वाले हैं। तो चाहे आप यहाँ पे फोटोग्राफी कर रहे हो या वीडियो बाहर शूट कर रहे हो आउटडोर में या किसी स्टूडियो में काम कर रहे हो, तो जो मैं यहाँ पे बता रहा हूँ अगर आप इस तरीके से काम करोगे तो बहुत ही आसानी से और कम समय में अपने क्रोमा को रिमूव कर सकते हो। साथ में ही मैं यहाँ पे थोड़ा सा कॉम्पिंग का पार्ट कुछ बता रहा हूँ ताकि आप बहुत सारी चीज़ों को इसको यूज़ करके बहुत ही जल्दी कर सकते हो। तो करना किस तरीके से है, चलिए चलते हैं और देखते हैं आज की वीडियो में। तो यहाँ पे मैंने दो टाइप की इमेज ली है, जैसे आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है वो एक में हमारा कैमरा है, एक में हमारा एक लड़का है जो कि पीछे बैकग्राउंड हमारा ग्रीन के ऊपर है। तो यहाँ पे अगर आपको पहली फुटेज देखोगे तो गूगल पे सर्च करोगे तो बहुत सारी इमेज ऐसी आपको दिख जाएंगी जो कि पहले से बहुत ज़्यादा क्लीन होती है और आप करोगे तो बहुत ही जल्दी रिमूव हो जाएगा। बट जब आप खुद शूट करते हो या स्टूडियो में कुछ कभी फुटेज मिलती है जिसमें यहाँ पे ग्रेन्स होती है, परछाई होती है, वहाँ पे कुछ प्रॉब्लम्स आती है, उनको आप किस तरीके से रिमूव कर सकते हो वो मैं यहाँ बताने वाला हूँ। तो इसके लिए तो मैंने यहाँ पे कुछ नहीं किया है, इसके लिए मैंने यहाँ पे क्लीन प्लेट बनाया हुआ है। आप देखोगे यहाँ पे क्लीन प्लेट है और एक यहाँ पे बैकग्राउंड है। इस बैकग्राउंड को हम यूज़ कर सकते हैं कहीं भी, चाहे यहाँ पे यूज़ करें चाहे यहाँ पे, किसी में भी आप यूज़ कर सकते हो। तो मैं पहले क्या करता हूँ, इस इमेज को लेता हूँ यहाँ पे और अपने nuke पे जाके इस तरीके से ड्रैग एंड ड्रॉप कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारी फुटेज आ जाएगी। तो जैसे ही यहाँ पे आती है तो थोड़ा सा टाइम ले सकता है, जैसे कि आप देख रहे हो। और जैसे ही ये आपका आ जाएगा, आप यहाँ पे वन प्रेस करो तो आपको फुटेज यहाँ पे दिखाई देने लगेगी। तो जैसे ही सबसे पहले आपको फुटेज आती है, आपको अपने प्रोजेक्ट सेटिंग करनी है और फुटेज की सेटिंग करनी है। आप यहाँ पे डबल क्लिक करो, प्री मल्टीप्लाइड, ऑटो अल्फा, यहाँ पे मैं पहले ही बता चुका हूँ, स्टार्ट फ्रेम वन करना है और यहाँ पे वन करना है ताकि एक बार में एक ही प्रॉपर्टी दिखाई दे। एस प्रेस करना है प्रोजेक्ट सेटिंग के लिए। तो यहाँ पे आपको जो भी दिख रहा है नाइन्टी ट्वेंटी टेन एट्टी है, तो मैं भी यहाँ पे नाइन्टी ट्वेंटी टेन एट्टी कर लेता हूँ। ये रहा। अब हम यहाँ पे प्ले करते हैं अपने फुटेज को, तो देख रहे हो मेरी फुटेज यहाँ पे बहुत बड़ी है जो कि एक से लेके दो सौ अस्सी फ्रेम तक है। अगर आपको यहाँ पे मिडिल में कुछ फ्रेम में काम करना है तो आप किस तरीके से कर सकते हो। जैसे कि मुझे यहाँ पे करना है, मैं एक से दस तक ले लेता हूँ या एक से बीस तक। तो हमें अपने प्रोजेक्ट सेटिंग के अंदर जाना है और यहाँ पे करना है। यहाँ पे करता हूँ ट्वेंटी, मान लो ट्वेंटी पे करता हूँ और यहाँ पे ओके। तो आप देख रहे हो जब मैं यहाँ पे प्ले करूँगा तो ट्वेंटी फ्रेम ही मेरे यहाँ पे प्ले होंगे। अब यहाँ पे मेरे देख रहे हो कि ग्रीन्स बहुत सारे दिखाई दे रहे हैं, आपको दिखाई दे रहे होंगे यहाँ पे। तो इनको हटाने के लिए हम क्या करेंगे, शिफ्ट एफ थ्री प्रेस करते हैं और यहाँ पे मैं यहाँ पे लेता हूँ डी नॉइज़। टैब प्रेस करना है, डी ई जैसे प्रेस करोगे आपको मिल जाएगा डी नॉइज़। आपको लाना है यहाँ पे अटैच कर देना है।
अब जब आप यहाँ पे अटैच करोगे तो आपको यहाँ पे दिखाई दे जाएगा, आप इसको पढ़ लेना, मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ करके। आपको यहाँ पे लाना है और यहाँ पे कहीं भी प्लेन सरफेस पे इसको ले जाना है। तो ये क्या करेगा, ऑटोमेटिक यहाँ पे नॉइज़ रिमूव कर देगा। अब नॉइज़ हमारे रिमूव हुए कि नहीं ये कैसे पता लगेगा, आप इसको क्या करो, यहाँ पे बी प्रेस करो, बी मतलब ब्लू चैनल में हम देख रहे हैं, आप देख रहे हैं यहाँ पे ऊपर भी दिखाई दे रहा है। अब मैं यहाँ पे डी करता हूँ, डी मतलब यहाँ पे डी सेलेक्ट हो जाएगा, इसको सेलेक्ट करना है और यहाँ पे डी। तो यहाँ देखोगे आपको कुछ इस तरीके से रिमूव हो रहा है। अगर आपको और ज़्यादा रिमूव करना है तो आप इसकी प्रॉपर्टी में जाके यहाँ से कर सकते हो। जी में भी आप यहाँ पे देख सकते हो और रेड में भी देख सकते हो। तो मैं यहाँ पे फिर से ऐसे कर देता हूँ। अभी हमें क्या करना है, यहाँ पे रिमूव हो गया, अच्छी बात है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे इसको मैं कर लेता हूँ copy, control C and control V. इसको एक डुप्लीकेट पहले भी कर सकते हैं, बाद में भी कर सकते हैं, ऐसी कोई वाली बात नहीं है। अब हमें यहाँ पे प्लेट बनाना है। अब प्लेट हमें कौन से फ्रेम पे बनाना है, किसी पे भी आप बना सकते हो। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एक पे बनाता हूँ। तो पहली पे मैं यहाँ पे बना रहा हूँ प्लेट। तो मैं इसके लिए क्या करूँगा, पी या तो टैब प्रेस करो, यहाँ पे पेंट कर लो, पी शॉर्टकट है इसका, आराम से यहाँ पे आ जाएगा। जैसे आ गया आप इसको यहाँ पे अटैच कर लो। जैसे अटैच हो जाएगा आपको यहाँ पे कुछ मतलब ऑप्शन मिल जाएंगे एक तरीके से। आप यहाँ पे जाओ और इसको यहाँ पे रिमूव कर लो। रिमूव कैसे करना है, जैसे यहाँ पे बहुत ज़्यादा तो नहीं बताऊंगा मैं क्योंकि टाइम बहुत ज़्यादा लग जाएगा। शिफ्ट के साथ में इसके साइज़ को हम छोटा बड़ा कर सकते हैं और कंट्रोल से इसके सोर्स को ले सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे ले रहा हूँ, तो हमें क्या करना है, थोड़ा सा ऐसे यहाँ पे आप रिमूव कर लो कुछ पार्ट को और फिर आप यहाँ पे शिफ्ट से ऐसे कर लो। अब यहाँ पे डी करोगे तो आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। ये पहले कैसा था ऐसे, और अब कैसे है ऐसे, तो ऐसा आपको यहाँ पर दिखाई देगा। तो इस तरीके से आप पूरा इस तरीके से रिमूव कर लो। तो मैं पूरा रिमूव हो जाने के बाद दिखाता हूँ आपको, नहीं तो टाइम बहुत ज़्यादा लग जाएगा। तो मैंने यहाँ पे इस तरीके से इसको रिमूव कर लिया है, करेक्टर को एक प्लेट बना लिया। अब जब आपके प्लेट बन जाए तो आपको क्या करना है, यहाँ पे जाना है, टैब प्रेस करना है और यहाँ पे लिखना आई बी के। जैसे आप लिखोगे तो यहाँ पे आई के गिज्मो आएगा और आई बी के कलर आएगा। तो कलर हम नहीं ले रहे हैं, इस बार हम आई बी के गिज्मो से ही कर रहे हैं। तो यहाँ पे हमें दो तीन ऑप्शन मिलते हैं। यहाँ पे हमें मिलता है फोरग्राउंड, क्लीन प्लेट और बैकग्राउंड। तो हमें क्या करना है, फोरग्राउंड को इसमें अटैच करते हैं। ये डी नॉइज़ को मैंने गलती से कर दिया तो इसको हटा देते हैं। अभी हमें क्या करते हैं, यहाँ पे बैकग्राउंड को अटैच करेंगे पेंट से। यहाँ पे करेंगे वन प्रेस, तो आपको कुछ इस तरीके से दिखेगा।
अभी आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे आई बी के गिज्मो पे जाना है और यहाँ पे इसकी प्रॉपर्टियों में सी जो आगे दिख रहा है स्क्रीन टाइप, हमें यहाँ पे ब्लू की जगह करना है ग्रीन, क्योंकि हमारा क्रोमा है ग्रीन। अगर ब्लू रहेगा तो आपको ब्लू पे करना है। जैसे ही आप यहाँ पे करोगे तो आपको कुछ इस तरीके से यहाँ पे दिखाई देगा। अब ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि हमारी गलती कहाँ पे हुई है, ऐसे आप लोग की भी गलती हो सकती है। हमने लिया बैकग्राउंड, तो हमें क्या करना है, यहाँ पे क्लीन प्लेट लेना है और बैकग्राउंड को हटा देना है इस तरीके से, ठीक है। तो जब आप करोगे यहाँ पे ग्रीन तो आपको कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। अब हम अल्फ़ा प्रेस करते हैं ए, तो हमें कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है। अब हम अल्फ़ा नहीं देखते हैं तो हमें कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है। तो हमें पहले ये ठीक कर लेते हैं। इसके लिए क्या करना है, आपको आई बी के गिज्मो पे जाओ, इसकी प्रॉपर्टी में नीचे की तरफ आएंगे तो हमें यूज़ बी के जो दिख रहा है आप इसको क्लिक करोगे तो आपकी ये प्रॉब्लम यहाँ पे सॉल्व हो जाएगी। अब हम ए प्रेस करते हैं तब भी मेरा यहाँ पे आ रहा है, तो हमें क्या करना है, अल्फ़ा को ठीक करना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, मैं यहाँ पे ले रहा हूँ ग्रेड नोड, जी टैब प्रेस करना है जी आर ए, जैसे आप करोगे तो ग्रेड आ जाएगा, ये कलर के अंदर आता है। तो इसके बाद आपको यहाँ पे ग्रेड नोड को यहाँ पे अटैच करना है। इसके बाद ग्रेड में जाना है और हमें अल्फ़ा, अल्फ़ा पे काम कर रहे हैं हम लोग, तो यहाँ पे चैनल के अंदर जाएंगे और यहाँ पे अल्फ़ा, अल्फ़ा के अंदर जाने के बाद आप इसके थोड़ा थोड़ा सा ब्लैक पॉइंट को अटैच करो तो आपको इस तरीके से ये रिमूव हो जाएगा। अब रिमूव हो गया। हमारा वाइट पार्ट भी देख रहे हो यहाँ पे, तो वाइट पार्ट पूरा आना चाहिए। तो अब इसको थोड़ा सा इसको भी बढ़ा लो, घटा लो, यहाँ पे आपको पता लग जाएगा। और यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, इसको, इसको हटा देते हैं, फोर की जगह यहाँ पे फाइव कर लेते हैं। तो इस तरीके से हमारा कुछ आ गया यहाँ पे। अभी हमें क्या करना है, अब मैं ए प्रेस करता हूँ तो मेरा इस तरीके से आ जाएगा। अब हम क्या करेंगे, एक बैकग्राउंड ला के देखेंगे। तो बैकग्राउंड के लिए मैं क्या करता हूँ, एक मर्ज नोड ले रहा हूँ, यहाँ पे अटैच कर रहा हूँ, और एक ले रहा हूँ यहाँ पे बैकग्राउंड में यहाँ पे अलग अलग टाइप के आपको दिखाता हूँ। जैसे यहाँ पे C H A checker board, एक चेकर बोर्ड लेता हूँ, एक यहाँ पे हम लेते हैं सी ओ एन। जैसे आप लोग को कांस्टेंट इमेज आ जाएगा। अगर आपके पास कोई पीछे कलर यूज़ करना चाह रहे हो तो कलर भी कर सकते हो। और एक मैं यहाँ पे ले लेता हूँ जो हमारा यहाँ पे बैकग्राउंड था, जैसे ये, इसको भी हम यहाँ पे लाते हैं और यहाँ पे अटैच कर सकते हैं। अब देखो तीनों में क्या फ़र्क आएगा। जैसे हम यहाँ पे लेते हैं इसको, अब यहाँ पे मैं एक ले रहा हूँ, अगर आप यहाँ पे वैसे बी जाना चाहिए, अगर आप गलती से ऐसे कर देते हो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं, शिफ्ट के साथ एक्स प्रेस करो तो ये शिफ्ट हो जाएगा, ए बी शिफ्ट हो जाएगा। तो आप देखोगे कि हमारे यहाँ पे रिमूव हो चुका है इस तरीके से है। अब अगर मैं यहाँ पे इसमें अटैच करता हूँ, कलर चेंज करना है तो इसकी प्रॉपर्टी में जाओ और यहाँ पे कलर को चेंज करके देख सकते हो ऐसा।
तो हमारा इसका कुछ आ गया। अगर मैं यहाँ पे जाता हूँ और इस इमेज पे करता हूँ तो आप देखो कुछ अलग तरीके से हो गया। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि इमेज का साइज़ देखो आपका क्या है और आपके फुटेज का साइज़ जो आपने क्रोमा वाली स्क्रीन था उसका करेक्टर का साइज़ अलग था। तो अभी हम क्या करना है, इसके साइज़ को ठीक करना है। तो आपको ले आर ई रिफॉर्मेट नोट, जैसे आप लोगे यहाँ पे ये करेक्टर आपका ठीक दिखाई देने लगेगा अभी इस तरीके से। इसके बाद एक चीज़ और कि जो ऐसे ऐसे दिखाई दे रहा है, इसको ठीक करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे जाना पड़ेगा ग्रेड के अंदर, और ये जो हमारा दिखाई दे रहा है इसको आप यहाँ पे ग्रेन में जाओ और ये थोड़ा सा यह शिफ्ट करो। इससे क्या होगा कि आपका ये, मैं इसको थोड़ा सा और कम करता हूँ, ट्वेंटी ट्वेंटी ज़्यादा हो गया, मैं यहाँ पे नाइनटीन करता हूँ। इस तरीके से थोड़ा सा इसको अटैच करना। ये आपको करके देखना पड़ेगा कितने पे जा रहा है। जैसे मुझे लग रहा है कि ये यहाँ पे ज़्यादा हो गया, आप इसको यहाँ पे मेंटेन कर सकते हो। तो ये क्या होगा अभी कि इससे थोड़ा सा मर्ज होता जाएगा। मुझे लग रहा है इतना ठीक है। तो हमारे एज पे हम इस तरीके से थोड़ा सा काम कर सकते हैं ताकि एज हमारे यहाँ पे थोड़े से ब्लेंड हो जाए। इसके बाद जब हमारा ये काम हो जाए तो इसके बाद आपको क्या करना है, अगर आपको इसकी पोजीशन को चेंज करना है, भाई थोड़ा सा इधर होना चाहिए, तो आप क्या करोगे, यहाँ पे टी आर ट्रांसफॉर्म नोड लोगे और यहाँ पे हमें फुटेज को करना है तो फुटेज के आगे आएगा ये, और इसको यहाँ पे इस तरीके से कहीं भी आप ले जाके लगा सकते हो। तो ये आपका यहाँ पे मूव हो जाएगा। जैसे मूव हो गया, अब आपको एक चीज़ और यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा कि ये चीज़ मैं इसको थोड़ा सा यहाँ पे कर लेता हूँ, तो आप कैसे भी रख सकते हो, बट मुझे थोड़ा सा इस तरीके से सही लगता है तो मैं इस तरीके से रख रहा हूँ। अब ये जो डॉट डॉट दिखा रहा है इसको अब आपको हटाना होगा, तो आप ये क्या करोगे, यहाँ भी एक रीफॉर्मेट नोट लगा लो, तो आपकी जो प्रॉब्लम है ये सॉल्व हो जाएगी इस तरीके से। तो अभी ठीक हो गया।
तो यहाँ इस तरीके से हम रिमूव कर सकते हैं। थोड़े से पार्ट को मैं और बता देता हूँ, अगर आपको ये थोड़ा सा ब्लेंड करना है या थोड़ा सा आपको क्या चाहिए कि ये जो इसके ऊपर मुझे कुछ धूप टाइप का दिखाना है, तो आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे एक मर्ज नोड ले सकते हो इस तरीके से। और मैं क्या करता हूँ, इसी कांस्टेंट नोड को कॉपी कर लेता हूँ यहाँ पे कंट्रोल बी। अभी मैं कलर चेंज नहीं कर रहा हूँ, मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे एक मर्ज नोड ले रहा हूँ और ए को इसमें अटैच कर देते हैं और बी को इसमें, आप देख रहे हो इस तरीके से दिख रहा है, ओ एक रोटो नोड ले रहे हैं यहाँ पे, इस तरीके से मैं इसको अटैच कर देता हूँ ऐसे। अभी क्या करना है, यहाँ पे जाना है और इसकी शेप ले लेते हैं कोई, मैं यहाँ पे एलिप्स ले रहा हूँ यहाँ पे इस तरीके से, ठीक है। अब यहाँ पे मैं जाता हूँ, इसको सिलेक्ट करता हूँ ऐसे और ई प्रेस करते जाओगे। जैसे ई प्रेस करोगे तो आपको देखो कुछ फैदर यहाँ पे इस तरीके से दिख रहे हैं, ठीक है। अब आपको क्या करना है, इसके कलर को चेंज करना है। कलर को चेंज करना है तो आप यहाँ पे जाओ और यहाँ पे जैसा वाइट ले ले रहा हूँ। अभी ये मुझे दिखाई नहीं दे रहा, मुझे यहाँ पे जाना है और इसके ऑपरेशन में जाना है और यहाँ पे करना है मास्क। तो जैसे ही मास्क करेंगे तो इस तरीके से कुछ आ जाएगा। अभी आपको करना है मर्ज पे। जैसे आप मर्ज पे जाओगे और यहाँ पे कम करोगे तो ये आपका कितना इफेक्ट आपको यहाँ पे दिखाना है इस तरीके से। तो अभी क्या होगा कि इस तरीके से कुछ आप यहाँ पे क्रिएट कर सकते हो, ज़्यादा दिखाना है ज़्यादा क्रिएट कर सकते हो, बैकग्राउंड पे दिखाना है तो बैकग्राउंड पे कर सकते हो। अभी यहाँ पे देख रहे हो कुछ ऐसा कुछ यहाँ पे दिखा है, तो यहाँ पे आप एज ब्लर भी ले सकते हो। एज ब्लर को लेना है हमने जो किया इस पर, और यहाँ पे इसके साइज़ को इंक्रीज कर देना है और इसको जो हमने लिया है इसको आपको थोड़ा सा और कम कर देना है। तो अभी क्या होगा कि थोड़ा सा यहाँ पे दिखाई देगा कि ये इसमें इमेज इसके साथ में है। बाकी मैंने ग्रेडिंग यहाँ पे नहीं करी है, इस तरीके से आप यहाँ पे इसको कर सकते हो। तो ये हमने थोड़ा सा काम किया और इसके अकॉर्डिंग हम ये सब कुछ कर सकते हैं। अब हमने एक इमेज और ली थी, यहाँ पे मैंने आपको दिखाई थी ये वाली। अगर हमें कुछ इस टाइप से करना है तो हम कैसे कर सकते हैं, इसके लिए मैं एक क्या करता हूँ, एक और ओपन कर लेता हूँ। इस बार मैं इस फुटेज को यहाँ पे लाता हूँ और यहाँ पे लाके इसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर लेते हैं। यहाँ भी हम सेम ऐसे करेंगे, बट यहाँ पे हमारा बहुत ही जल्दी यहाँ पे रिमूव हो जाएगा। तो मैं इसको control C and control V कर लेता हूँ। यहाँ पे देख रहे होगे कि आप बहुत क्लीन है। इस तरीके से शिफ्ट एफ थ्री प्रेस कर लेता हूँ और इसकी सेटिंग कर लेते हैं कुछ, जो कि हमेशा करना है। अब स्टिल फ्रेम है तो यहाँ पे स्टार्ट फ्रेम वन देने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप यहाँ पे वन कर दो। और जो भी यहाँ पे साइज़ है जैसे नाइन्टी ट्वेंटी टेन, नाइन्टी ट्वेंटी और यहाँ पे फोर्टीन फोर्टी है, तो यहाँ पे मैं इसको कर लेता हूँ। इसके बाद आप ये सब क्लीन ही है हमारा, तो हमें कुछ ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं। हमें यहाँ पे पेंट नोड लेना है, या तो Photoshop में बना लो या यहाँ पे कर लो। मैं तो कहता हूँ ज़्यादातर आप nuke पे काम करो, ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसके बाद आपको कुछ नहीं करना, मैं यहाँ पे बहुत ही जल्दी इसको रिमूव कर देता हूँ इस तरीके से। तो देख रहे हो यहाँ पे मैंने इसको रिमूव कर लिया। बहुत ही ज़्यादा मेहनत नहीं की, मैंने बहुत ही रफली काम किया है, बहुत ही। अभी मैं इसको क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे टैप प्रेस करता हूँ आई बी के, मैं यहाँ पे गिज्मो ले रहा हूँ और यहाँ पे मैं क्लीन प्लेट को क्लीन इसमें अटैच कर रहा हूँ, फोरग्राउंड का इसमें। अब आप यहाँ पे देखोगे वन प्रेस कर रहे हैं और यहाँ पे इसकी प्रॉपर्टी में जाके ग्रीन, तो आप देखोगे कुछ इस तरीके से आ रहा है। यहाँ पे जा रहे हैं और इसको इस तरीके से, तो ये देखो रिमूव हो गया। अब इसके बाद यहाँ पे आप इसको अटैच करके देख लो, मर्ज नोड लेते हैं, मर्ज नोड में मैं इसको इस तरीके से एक चेकर बोर्ड लेते हैं और चेकर बोर्ड पे आप इसको अटैच कर लो इस तरीके से। शिफ्ट एक्स प्रेस करोगे तो आप देखोगे पूरी डिटेल यहाँ पे बहुत ही अच्छे से आ जाएगी। अगर आप यहाँ पे कुछ और भी लेना चाहते हो वो भी ले सकते हो, या मैं इस इमेज को जो मैंने लिया था यहाँ पे इसी इमेज को यहाँ पे ले लेते हैं, इस इमेज को यहाँ पे लेते हैं और यहाँ पे लाके इसको अटैच कर लेते हैं। अभी कुछ इस तरीके से दिखा रहा है। मैं यहाँ पे एक रिफॉर्मेट ले लेता हूँ, पहले बता चुका हूँ इसके बारे में। तो इस तरीके से कुछ यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा, ठीक है, ऐसा कुछ यहाँ पे। अब देखोगे तो पूरी इस पे बहुत अच्छा हमारा रिमूव हो गया। क्यों ऐसा हुआ? क्योंकि हमारी जो क्वालिटी थी वो पहले से ऑलरेडी अच्छी थी। अब यहाँ पे ज़्यादा काम भी नहीं किया हमने, यहाँ पर बहुत अच्छा रिमूव नहीं किया, बस हमने ग्रीन कलर कर दिया उसको, तो भी हमारे यहाँ बहुत अच्छे से रिमूव हो गया। तो आप देखोगे कि इसमें हमें कम मेहनत करनी पड़ी और इसमें हमें ज़्यादा, तो इस तरह की फुटेज हमें कुछ ज़्यादा ही यहाँ पे देखने को मिलती है, जो भी हमें काम करने को मिलती है। तो इसमें हमें अगर आ गया तो हम इस फुटेज पे बहुत ही आराम से कर सकते हैं।
तो आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलते हैं किसी और ट्यूटोरियल में, तब तक के लिए धन्यवाद।